कई हजारों सालों से हम मानव सूक्ष्म जीवों से हो रहे लाभों से लाभान्वित हो रहे हैं। किण्वन अर्थात फर्मेंटेशन तंत्रज्ञान का विकास मानवीय सभ्यता के आरंभ के काल में ही हो गया था, क्योंकि हमें सूक्ष्म जीवों की अल्कोहल जैसे पेय निर्माण की क्षमता के बारे में बहुत पहले से ही पता चल गया था और इसी के साथ खमीर वाले ब्रेड और चीज निर्माण भी शुरू हुआ। इस प्रकार अब हम जानते हैं कि ये सूक्ष्म जीव दूध से दही बनने की प्रक्रिया में, ब्रेड बनाने में और साथ ही अनेक प्रकार के एंटीबायोटिक, जैविक अम्ल और किण्वन अर्थात एंजाइम बनाने के काम में आते हैं। हम सब जानते हैं कि लैक्टोबैसिली इस बैक्टीरिया के कारण दही बनता है। हमारी पाचन संस्था में भी अनेक प्रकार के उपयोगी सूक्ष्म जीव पाए जाते हैं और हमारे पेट में पाए जाने वाले इन सूक्ष्म जीवों की रक्षा लैक्टोबैसिली करता है। ये बैक्टीरिया लैक्टोज शर्करा को लैक्टिक अम्ल में बदलते हैं। इन लैक्टिक अम्ल की कैसीन के साथ अभिक्रिया होती है और दूध जमना शुरू होता है। उसका पीएच का स्तर कम होता है और दूध गाढ़ा होना शुरू होता है। इस प्रकार उसमें वो जानी पहचानी गंध और खटास आती है। खाद्य उद्योग के लिए उत्पाद। सूक्ष्म जीवों का उपयोग अन्न के रूप में भी किया जाता है, परंतु अधिकांश समय इनका उपयोग मूल खाद्यान्न को किसी विशेष या अधिक उपयोगी उत्पाद में बदलने के लिए माध्यम के रूप में किया जाता है। ये सूक्ष्म जीव स्वयं ही हम मानवों के लिए अन्न का आकर्षक स्रोत हैं। ईस्ट और धागों के जैसे महीन कवक अर्थात फंगी, ये हम मानवों के लिए महत्वपूर्ण अन्न है। उदाहरण के लिए मशरूम और स्पिरुलिना, योगर्ट और चीज जैसे पदार्थ तो पूरे विश्व में पसंद किए जाते हैं। ईस्ट बेकिंग उद्योग में महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। गोश्त से बने कुछ खास प्रकार के पदार्थ बैक्टीरिया के किण्वन अर्थात फर्मेंटेशन की प्रक्रिया द्वारा तैयार किए जाते हैं, जैसे सॉसेज और सलामी। अन्य पदार्थों में खट्टी गोभी और घर के बने आचार का समावेश होता है। सूक्ष्म जीव जायका बढ़ाने वाले माध्यम के रूप में भी काम करते हैं। फर्मेंटेशन की प्रक्रिया द्वारा प्राप्त खाद्य यौगिक खाद्य को लंबे समय तक बनाए रखने का काम करते हैं या फिर खाद्य में पोषक मूल्य की आपूर्ति करने वाले घटक बनते हैं। काफी सालों से विभिन्न प्रकार के विनेगर इस प्रकार से जायका बढ़ाने का और अन्न परिरक्षण करने का काम कर रहे हैं।
अलग अलग प्रकार के बैक्टीरिया का उपयोग कर बड़े पैमाने पर व्यावसायिक तौर से विटामिन और अमीनो अम्लों का उत्पादन हो रहा है। वे सारी व्यावसायिक प्रक्रियाएँ जिनमें सूक्ष्म जीवों का उपयोग होता है, उनमें अल्कोहलिक पेय उद्योग को आर्थिक दृष्टि से सबसे महत्वपूर्ण माना जाता है। अन्य उद्योग सूक्ष्म जीव एंजाइम का उपयोग कर सूक्ष्म परमाणुओं का विघटन सरल इकाइयों में करते हैं। ये इकाइयां उनके लिए कार्बन और ऊर्जा का स्रोत होती हैं। ये एंजाइम कोशिका की सतह पर होने के कारण वे सूक्ष्म जीवों द्वारा तुरंत बरामद भी किए जा सकते हैं। ये एंजाइम व्यावसायिक तौर पर बड़े उपयोगी होते हैं। माइक्रोबियल किण्वन प्रक्रिया द्वारा निर्माण होने वाला सबसे महत्वपूर्ण जैविक अम्ल साइट्रिक एसिड होता है। कुछ सूक्ष्म जीवों का उपयोग अवरोधकों के समान होता है। वे कुछ कीटाणुओं की रोकथाम के लिए उपयोग में लाए जाते हैं, जैसे बेसिलस थुरिंगिनेसिस। यह सूक्ष्म जीव एक प्रकार के प्रथिन का निर्माण करता है, जो कीटनाशक के रूप में इस्तेमाल किया जाता है। एंटीबायोटिक बैक्टीरिया और फंगी अर्थात कवक एंटीबायोटिक का निर्माण करते हैं। उपयोगी एंटीबायोटिक का निर्माण सूक्ष्म जीवों के एक बड़े वर्ग द्वारा किया जाता है, जिसे एक्टिनोमाइसेट्स कहा जाता है। व्यावसायिक रूप से इन एंटीबायोटिक का बड़े बड़े फर्मेंट्स में उत्पादन होता है। एंटीबायोटिक का वर्गीकरण करते समय कुछ बातों का ध्यान रखा जाता है, जैसे उनके रोगों को थामने की क्षमता, प्रक्रिया करने की पद्धति, वे संश्लेषण किस प्रकार करते हैं और उनकी रासायनिक संरचना इत्यादि बारे में विचार किया जाता है। टीके और अन्य उत्पाद। सूक्ष्म जीवों को आनुवंशिक रूप से ही इंसुलिन निर्माण करना आता है। इसी के साथ वे मानवों के विकास के लिए आवश्यक हार्मोन, टीके और दवाइयों की दृष्टि से आवश्यक अन्य यौगिकों का निर्माण कर सकते हैं। टीकों का अपना एक व्यावसायिक मूल्य है, क्योंकि इनसे हमारी रोग प्रतिकारक शक्ति बढ़ती है और ये मानवों और प्राणियों के अच्छे स्वास्थ्य के लिए जिम्मेदार होते हैं। सूक्ष्म जीवों का पर्यावरण के संदर्भ में उपयोजन। चूंकि सूक्ष्म जीवों की जैविक पदार्थों के विघटन की क्षमता बहुत अधिक होती है, इसी कारण इन्हें मैला व्यवस्थापन के लिए मल जल व्यवस्थापन संयंत्र में भी इस्तेमाल किया जाता है। बायोगैस सूक्ष्म जीवों द्वारा तैयार की गई गैसों का मिश्रण होती है। बायोगैस को अक्षय ऊर्जा का स्रोत माना गया है। बायोगैस के वायु मिश्रण में मीथेन सबसे महत्वपूर्ण गैस होती है। कुछ बैक्टीरिया अनाक्सी परिस्थितियों में विकसित होते हैं और वे बड़ी मात्रा में कार्बन डाइऑक्साइड और हाइड्रोजन के साथ साथ मीथेन गैस का निर्माण करते हैं। वे बैक्टीरिया जो इस प्रकार से गैसीय मिश्रणों का निर्माण करते हैं, उन्हें सामूहिक रूप से मेथनोजेंस कहा जाता है। मेथनोबैक्टीरियम ये इस प्रकार का एक मेथनोजेंस है।